आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी यूटुब चैनल आओ देख्वाल मिक्स में दोस्तो आज कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को गुलर का ब्रिक्ष जो होता है उस ब्रिक्ष से परिचित कराऊंगा आप लोगों को और उसके बहुत ही लाजवाब गजब का औ आप लोग को बताते हैं इस गुलर ब्रिक्ष की बहुत ही दमदार लाजवाब आउसदी परियोग तो दोस्तों जैसे की आप लोग अभी देख पा रहे हो ये गुलर का ब्रिक्ष है और इसमें इसके तनों में बहुत सारा फ़ल एकठा गुच्छों में लगा हुआ है इस फल के मुकाबले गुलर के तनों से दूद भी निकलता है और इसके पत्तों को भी तोड़ने से दूद निकलता है जो की फोड़ा फुनसे के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है और इसके दूद को अगर आप चाहो तो प्रियोग करके देख सकते हो अगर किसी को पागल के दूद को एक-दो बून चटाते रहने से दिन में दो-तीन बार पागल कुत्ते के काटने का असर नहीं होता है या बहुंत ही गजप का अवसधी प्रियोग है आप प्रियोग करके देख लीजिएगा इसके पत्ते में भी बहुत ही गजब के अवसदी गूर पाय जाते हैं और इसके बहुत सारे पत्तों में गांट वाली पत्ते भी होते हैं वह गांट वाली पत्ता मामूली नहीं होता है इस गांट वाले पत्ते का चटनी बना करके पेश्ट बना करके यदि आप अपने चेहरे पे लेप करते हैं, राद भर लेप करके देखो, सुगा आपको चेहरा बहुत ही साफ, बेदाग और निखरा हुआ नजर आएगा, इस तरह से आपको लगातार एक सप्ता परियोग करना है, आपका चेहरा बिलकुल, केल, मुहासे, पिंपल, हर चीज, आपके चेहरे से गयब हो ज की रामबान अचू का उसदी है, और इन ही पत्तों का रस निकाल करके यदि लिकोरिया की समस्या वाली महिलाओं को पिलाया जाये तो उनकी लिकोरिया समाब तो हो जाती है, और इन ही पत्तों का रस, यदि किसी जहरीला पदार्थ को खा लेने के बाद पिलाया जाये, तो जरीला पदार्ध का असर बे असर हो जाता है यानि आप कोई भी जहर खा लेते हो गलती से या फुर कोई खिला देता है तो आप इस गुलर के रस दो तिन चम्मच निकाल कर पी लीजिए इससे आपका वो जहर कभी आपको नुक्सान नहीं पहुँचाएगा बलकि पच जाएगा और पूरी तरह से पचने के बाद आपको कुछ भी जहर का दूस्परिडाम नहीं मिलेगा इतना पावरफूल जबरदस्त ताकत होता है इस गुलर के पत्तों के रस में अब मैं आप लोगों को इसके फलों के फायदे के बारे में बता देता हूँ वैसे इस गुलर के बहुत सारे फायदे हैं अगर मैं एक ही वीडियो में बताता रहूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं आप लोग को जो गिना चुना इस वीडियो में बताने के लिए सोचा हूँ उसी जानकारी को आप लोग को बता रहा हूँ क्योंकि इस गुलर ब्रिक्ष का जानकारी एक ही वीडियो में बताना मुस्किल ही नहीं नामंकिन है इसलिए आप जितना जानकारी इस वीडियो में मिल रहा है उसको समझ लेजी अच्छे से इसका और भी वीडियो आती रहेगी वीडियो में आपको कुछ नए नए जानकारी मिलता रहेगा तो चलिए मैं आप लोगों को इसके फ़लों का एक बहुत ही जो इस्पेसल तरीका है फार्मूला है और सधी प्रियोग है उस प्रियोग को आप लोग को बता देता हूं जिसे हर को यसानी से कर सकता है और अपने ग्रिहस्त जीवन में हमेशा सुखमाई जीवन बिता सकता है में दावे के साथ कह सकता हूं कि इसका प्रियोग करने के बाद वहाँ अपनी घर ग्रिहस्ती को अच्छे से चला सकता है अपनी बीवी को हमेशा खुश रख सकता है बीवी को ही नहीं हर किसी को इतना पावरफूल जबरदस्ट असर करता है यह गुलर का जो फल होता है यह सिर्फ फल ही नहीं है यह मान के चलो हर मर्द के लिए अम्रित है अगर आप इसकी अम्रित वाली फायदा लेना चाहते हो इसकी गुरुवत्ता जानना चाहते हो तो एक बार जीवन में इसका ट्राई करके देखो उपयोग करके देखो आपको खुद बखुद पता चल जाएगा इस गुलर बिक्ष के पके फलों को एकठा कर लीजिए एकठा करने के बाद आप उसे छाया में या फिर हलके धूप में सुखा करके उसे पाउडर कर लीजिए पाउडर करने के बाद आप इसमें सतावर अस्वगंधा बिदारी कंद सफेद मुझली इन चारों चीजों को भी बराबर मातरा में मिला लें और बराबर मातरा में मिलाने के बाद मिस्री का पाउडर भी इसमें बराबर मातरा में मिला लें अब इन सब को एक साथ एक डिब्बे में रख लें चाहें तो आप 5-5 ग्राम की गोली बना सकते हो, यदि ना चाहें तो 5 ग्राम का पाॉडर एक चम्मच ले करके रोजाना दूर्थ के साथ या फिर सहत के साथ खा सकते हो, इस तरह से सेवन करने पर दोस्तों कभी भी जिंद मेरे भाई बंदू जो हैं वे लोग इस तरह से प्रियोग करके देख सकते हैं उनको कभी भी कोई कमजोरी ताकत की कमी होगी ही नहीं उनके कमर में जोन में कभी दाद नहीं होगा इतना जबर्दस्त आवसदी होता है यह गुलर का फल हर परकार की जो खोई होई सकती होती है वापस लोटा के रख देता है एक परकार से यह गुलर का ब्रिक्ष भगवान का हम मर्दों के लिए खास असिरवाद होता है तो एक बार और सुन लीजिए इस गुलर को सुखा करके पाउडर कर लेना है पाउडर करने के बाद आप इसमें बिदारी कंद का पाउडर और पाउडर का पाउडर और सतावरी का पाउडर बराबर मातरा में मिला लेजिए ये सभी पंसारी के यहां से मेडिकल इस्टोर की दवाई दुकान से मिल जाएगी और उसके बाद आपको बराबर मातरा में मिस्री मिलानी है मिस्री मिलाने के बाद आप इसको किसी अच्छे स डिब्बे में रख सकते हो, रखने के बाद 5 ग्राम की मात्रा में एक एक चम्मच चुबबा साम भोजन के बाद आप सेवन कर सकते हो, दूध या सहत के साथ, नियमी तरुब से अगर लगातार सेवन करते हो, 15 महना दिन भी सेवन कर लेते हो, तो आपको पूरे वर्स भर किसी में आ गया होगा अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए हमारे चैनल में सित्रह की दमदार अवसधी प्रयोग जानने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए मैं मिलता हूं किसी और अच्छे अच्छे वीडियो में तब तक के लिए आप पुन ख्याल रखिए खुश रहिए नमस्कार जाहिंद जैच्छतित गर्षा